जय श्री राम। मैं Dr Ankit Tyagi, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lal Kitab and Vastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। घर की समस्याओं से कैसे पता करें कि घर में वास्तु दोष है या नहीं? वास्तुशास्त्र हमेशा से मानता है कि हर जगह पर दो तरह की ऊर्जाओं का संचार होता है, एक है पॉजिटिव और एक नेगेटिव। और ये ऊर्जा मनुष्य के जीवन पर अपने स्वभाव के अनुरूप ही प्रभाव डालती हैं। दो तरह की ऊर्जा यानी सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जा, पॉजिटिव और नेगेटिव एनर्जीज। सकारात्मक ऊर्जा आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लाती है, पॉजिटिव चेंजेस लाती है, और नकारात्मक ऊर्जा की वजह से आपको जीवन में परेशानियां, कष्ट, कलह आदि का सामना करना पड़ता है। वास्तु से यदि उस दिशा के देवता प्रसन्न हो वास्तु के अनुसार तो सकारात्मक ऊर्जा प्रवाहित होगी, और यदि अप्रसन्न होंगे तो नकारात्मक ऊर्जा का घर के अंदर प्रवाह होगा। क्योंकि आम इंसान का जीवन आज के दौर में इतना ज्यादा भागदौड़ से भर चुका है कि उसके पास इतना भी समय नहीं है कि वो अपना घर वास्तुशास्त्र के हिसाब से रख सके या फिर पता कर सके कि उसके घर में किस दिशा में वास्तु दोष है, ताकि आपके घर में किस दिशा में अगर वास्तु दोष है आपको पता चल जाए तो आप अपना जीवन सही कर सकें। कैसे पता करें, क्या है वो चीजें? यदि संतान ना हो, यदि आपके वैवाहिक जीवन में संतान योग नहीं बन पा रहा है तो इसका अर्थ है कि आपके घर के मध्य भाग में कोई वास्तु दोष है। किसी भी घर के मध्य भाग पर भगवान बृहस्पति और भगवान ब्रह्मा का आधिपत्य होता है, और वैदिक ज्योतिष के अनुसार बृहस्पति ही किसी भी जातक के जीवन में संतान के प्रमुख कारक माने जाते हैं। ऐसे में घर के मध्य भाग में वास्तु दोष अगर है तो उसको ठीक करें, इससे आपको जल्द ही संतान से संबंधित समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। यदि बने बनाए काम बिगड़ रहे हों, यदि सफलता मिलते मिलते आपको रह जाती है या फिर आपके बिल्कुल बने बनाए काम बिगड़ जाते हैं, तो उस जातक को घर के मध्य भाग में किसी प्रकार का वास्तु दोष हो सकता है। घर के मध्य भाग को ब्रह्म स्थान भी कहा जाता है। ऐसे में ध्यान रखें कि घर के मध्य भाग में किसी प्रकार का कोई बहुत अधिक वजन वाला सामान, शौचालय या इस तरह का कोई चीज मौजूद ना हो, क्योंकि ये सभी नकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह करते हैं। यदि धन संचय करने में परेशानी हो रही है, सेविंग नहीं कर पा रहे हैं आप, बहुत पैसा आता है लेकिन सेव नहीं कर पाते, बहुत अधिक मेहनत के बावजूद भी आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ रहा है, या फिर काफी कोशिशों के बावजूद भी आप धन संचय करने में असमर्थ हैं, तो इसका मतलब है कि आपके घर के नैऋत्य कोण में किसी प्रकार का वास्तु दोष है। घर का नैऋत्य कोण जो होता है वो दक्षिण पश्चिम दिशा को कहा जाता है। ऐसी स्थिति में यह भी हो सकता है कि आपके घर का मुख्य द्वार या खिड़की नैऋत्य कोण में हो, इसलिए आपको सलाह दी जाती है कि अपने घर का मुख्य द्वार या खिड़की की दिशा आप बदल दें। यदि स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं रहती हैं, परिवार में सदस्यों को स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, तो इसका अर्थ है कि आपके घर की दक्षिण पूर्व दिशा में कोई वास्तु दोष है। दक्षिण पूर्व दिशा में रखी गई उस वस्तु, जो भी चीज वहां रखी है जो वास्तु दोष उत्पन्न कर रही है, उसकी वजह से घर के सदस्यों के पेट और स्वास्थ्य पर सकारात्मक या नकारात्मक प्रभाव पड़ता है और बहुत ज्यादा पड़ता है। तो आप घर का दक्षिण पूर्व जो घर की डायरेक्शन है या कॉर्नर है उसको जरूर देखें और उसके वास्तु दोष को खत्म करें। यदि रिश्तेदारों या मित्रों से मनमुटाव हो रहा है, आपको ऐसा महसूस होता है कि आपके परम मित्र या आपके बहुत प्रिय रिश्तेदार भी धीरे धीरे आपके दुश्मन बनते जा रहे हैं या फिर आपके रिश्तेदार आपसे बैर रखते हैं, तो संभव है कि आपके घर की उत्तर पश्चिम दिशा में कोई वास्तु दोष हो। उत्तर पश्चिम दिशा को वायव्य कोण भी कहा जाता है। यदि वायव्य कोण में कोई आपको दोष नजर आता है तो उसे जरूर ठीक करें, आपके रिश्तों में जो मनमुटाव है वो कम होगा। बहुत बहुत आभार आप सबका। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, हमारी हर वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सबको हमारी तरफ से।